अस्सलाम वालेकुम welcome back to our channel Nuzhat Khatoon. बारिश का मौसम चल रहा है और सभी को पकौड़े खाने का मन तो बहुत ही कर रहा होगा। आज मैं जो आपको recipe बताने वाली हूँ बहुत ही different है, शायद ही आपने कभी खाई होगी। सो आज मैं आप लोगों को भुट्टे के पकौड़े की recipe बताने वाली हूँ, जो कि किसी भी चटनी सॉस के साथ खा सकते हैं। अगर आप हमारे channel पर न्यू हैं तो SUBSCRIBE कीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि आपको हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और हमारे channel को लाइक कीजिए और SHARE भी कीजिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। भुट्टे के Pakode बनाने के लिए मैंने सबसे पहले भुट्टे लिए थे और उसे अच्छे से वॉश कर लिया, छील लिया और उसके दाने मैंने निकाल लिए हैं यहाँ पर। और उसके बाद मैं इसे मिक्सी में डाल दे रही हूँ पीसने के लिए। मैंने यहाँ पर दो भुट्टे लिए थे, आप अपने हिसाब से ज़्यादा कम कर सकते हैं। उसके बाद मैं इसमें कुछ इंग्रेडिएंट्स ऐड करूँगी। मैंने यहाँ पर पाँच लहसुन की कली ली है, वो ऐड कर रही हूँ। हरी मिर्च ली है और हरी मिर्च आप अपने हिसाब से ज़्यादा कम कर सकते हैं। Then मैंने अदरक लिया है स्लाइस कटे हुए, ये गैस होने से बचाता है, ये ऑप्शनल है, मन करे तो डालिए वरना स्किप करिए। Then मैं इसमें वन टेबल स्पून पानी ऐड कर रही हूँ। इन सब चीज़ों को मैंने ग्राइंड कर लिया है और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ वन टीस्पून ज़ीरा। ग्राइंड करने के बाद ज़ीरा मैंने इसलिए डाला ताकि खड़े ज़ीरे की खुशबू आ सके और इसे हम हल्का चलाएँगे। तो ज़ीरा भी हमने ग्राइंड कर लिया है हल्का और अब मैं इसे एक बोल में डाल दूँगी। इन सब चीज़ों को अच्छे से ग्राइंड कर लिया है मैंने। अगर आपको ये पेस्ट गीला लग रहा है तो आप इसमें बेसन ऐड कर सकते हैं, पर मेरा पेस्ट एकदम परफेक्ट है। अब मैं इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड कर रही हूँ, हाफ टी स्पून हल्दी ऐड कर रही हूँ और एक चौथाई चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर, काली मिर्च का पाउडर ऐड कर रही हूँ। इन सब चीज़ों को हम अच्छी तरह मिला देंगे। मैंने ज़्यादा मसाले भी इसमें नहीं डाले हैं, बस दो मसाले दो से तीन डाले हैं और तेल को मैंने गर्म होने के लिए हाई फ्लेम पर चढ़ा दिया है। जब ये सब अच्छी तरह मिक्स हो जाए तो हम इसे तेल में डाल देंगे। अच्छे से फ्राई हो रहा है तो मैं बाकी को भी इसी तरह एक एक करके ऐड कर दूँगी। बहुत ही लजीज पकौड़े तैयार होने वाले हैं। पकौड़े को हम हाई फ्लेम पर अच्छे से फ्राई कर लेंगे। थोड़ी देर बाद आप देख सकते हैं पकौड़े का कितना अच्छा ब्राइट कलर आया है और फॉक से हम इसे अलग कर देंगे। पकौड़े आपस में चिपक जाते हैं फ्राई करने के टाइम, तो इसे हम फॉक्स की मदद से अलग कर लेंगे। आप कोई और चीज़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं अलग करने के लिए, पर फॉक्स से अच्छी तरह ये अलग हो जाते हैं। फ्लेम हाई है, देखिए कितनी अच्छी तरह पकौड़े अच्छे से फ्राई हो रहे हैं। पकौड़े को बनाने के लिए मैंने बेसन तक का इस्तेमाल नहीं किया है, बहुत ही कम सामग्री में मैंने ये पकौड़े बनाए हैं। ये भुट्टे के पकौड़े बहुत ही crispy कुरकुरे तैयार होने वाले हैं। अगर आपने ये पकौड़े बना लिए तो आपका दिन बन जाने वाला है। बारिश के दिनों में ये परफेक्ट पकौड़े की recipe मैं आपको बता रही हूँ। ये पकौड़े अच्छे से अब फ्राई हो चुके हैं, तो मैं इसका पहले हल्का सा तेल गाड़ लूँगी अच्छे से और फिर मैं इसे एक प्लेट में डाल दूँगी। प्लेट के ऊपर मैंने टिश्यू पेपर रख दिया है ताकि एक्सेस ऑयल गर सके और छन्नी से छानने वक्त भी हम इस तरह से निकालेंगे कि उसमें भी ऑयल गर सके। जितना कम ऑयल आए अच्छा है।
Pakode बहुत ही क्रिस्पी होंगे, बहुत ही खाने में मज़ेदार लगने वाले हैं आपको। ये देखिए, आहा हा, आपके मुंह में तो ज़रूर ही पानी आ गया होगा। चलिए किस बात का इंतज़ार कर रहे हैं, देखिए कितना क्रिस्पी तैयार हुआ है। अभी उठिए और बनाइए। मैंने यहाँ पर दो भुट्टे के बनाए हैं पकौड़े, आप ज़्यादा कम कर सकते हैं अपने हिसाब से। अगर आपको हमारे पकौड़े की recipe अच्छी लगी हो तो प्लीज़ गाइस SUBSCRIBE कीजिएगा, हमें ज़रूरत है आपके सपोर्ट की। Please like, share and subscribe. Thank you for watching.